Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए फ्यूचर टेंस के first kind simple future tense के fifth structure W H word interrogative sentence form में लेकर आया हूं। ये हमारा Part-53 चल रहा है। अगर आपने मेरे पिछले वीडियोज पार्ट 1 से Part-52 तक के वीडियोज को नहीं देखा है तो आप पार्ट वाइज हर वीडियो को देख लेंगे ताकि टेंस के बारे में आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा और आप धीरे धीरे इंग्लिश बोलना सीख जाएंगे। अगर आप बिहार बोर्ड के स्टूडेंट हैं, क्लास 12 में पढ़ते हैं, आई ए, आई सी, आई कॉम में पढ़ते हैं, तो आपके लिए इंग्लिश का हर चैप्टर का दो वीडियो बनाता हूं। आ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। ऑब्जेक्टिव एक सब्जेक्टिव वाला वीडियो बनाता हूं, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे, आ, देख सकते हैं, मैं उसका लिंक दे दूंगा। अगर आप BPSC, JPSC, UP, UPSC, CGL, SI, railway, bank PO, TET, CTET का तैयारी कर रहे हैं या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन का तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए भी मैं वीडियो बनाता हूं, उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। अगर आप क्लास 10 के स्टूडेंट हैं, सीबीएसई या एनसीईआरटी के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए वीडियो बनाता हूं, उसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। ओके, तो आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे future, uh, future, uh, simple future tense कहा किसको जाता है। The action is happened uncertainly in the next time is called is called simple future tense. जब एक्शन होता है अनसर्टेनली होता है, अनिश्चित होता है, नेक्स्ट टाइम में होता है, बीते आने वाले समय में, ओके, आने वाले समय को कहा जाता है फ्यूचर टाइम। ओके, यानी भविष्य की घटना को बताने वाला को, को कहा जाता है फ्यूचर टेंस, यानी फ्यूचर टाइम कहा जाता है। तो आने वाले समय में जब क्रिया होता है, किस किस तरह का एक्शन होता है, अनसर्टेनली होता है, तो हम लोग उसको कहेंगे, अ, future, uh, sorry, simple future tense कहेंगे। ओके, तो हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे डब्ल्यू एच Interrogative Sentence कहा किसको जाता है। Okay, W H word interrogative sentence कहा जाता है। 6 W H word interrogative sentence है, आप नोट डाउन कर लेंगे। Okay, 6 W H word, W H word interrogative sentence है। ओके, फर्स्ट वन है what, who, why, third one why, fourth one where, fifth one how, sixth one when. ये, ये सब डब्ल्यू एच वर्ड है। ओके, क्या, what means क्या, who means कौन, वाई मीन्स क्यों, वेयर मीन्स कहाँ, how means कैसे, वेयर मीन्स कब। यानी अगर हिंदी एक ऐसा हिंदी सेंटेंस जिसके वर्ब आप कैसे पहचानेंगे ये फ्यूचर, Simple Future Tense का सेंटेंस है, तो यदि किसी, आ, हिंदी सेंटेंस के वर्ब के अंत में गा या गे या गी रहेगा तो आप समझ जाएंगे वो फ्यूचर, Simple Future Tense का सेंटेंस है। ओके, और कैसे आप पहचानेंगे, देखिए अब मैं आपके लिए एट, नाइन सेंटेंसेस लेकर आया हूँ। जब आप गौर से सारे सेंटेंसेस को देखेंगे तो वर्ब के हिंदी वर्ब सेंटेंस के वर्ब के अंत में गे मिल जाएंगे। देखिए या गा गे गी मिल जाएंगे। तुम मेरे लिए क्या करोगे, यहाँ पे देखिए क्या करोगे, गे है।
मैं तुम्हारे बिना कहाँ जाऊँगा, यहाँ पे गा है। वह तुम्हें इस तरह क्यों धमका धमकाएगा, यहाँ पे गा, यानी सारे सेंटेंस के अंत में क्या मिल जाएगा, गा गे गी। ओके, और हम लोग बात कर रहे थे डब्ल्यू एच वर्ड की बात कर रहे हैं, तो डब्ल्यू एच वर्ड कहा जाता है क्या, यानी एक हिंदी का एक ऐसा हिंदी का सेंटेंस जिसके वर्ब के अंत में गा गे गी रहेगा और एक्शन कैसा होगा, इनकम्प्लीट होगा, आने वाले समय में एक्शन होगा और इनकम्प्लीट होगा। देखिए तुम मेरे लिए क्या करोगे, यहाँ करने का काम जो है इनकम्प्लीट है और कैसा है, इनडिफिनिट है, सॉरी इनडिफिनिट है, अनिश्चित है, यानी यानी नहीं हो रहा है। एक्शन कब होगा, action action is not happening here, action यहाँ हो नहीं रहा है, एक्शन होने वाला है, यानी होगा, भविष्य में होगा, जो है फ्यूचर में होगा, इसलिए उसको जो है इनडिफिनिट कहा जाता है, अनसर्टेन कहा जाता है एक्शन को। तो एक हिंदी का एक ऐसा सेंटेंस जिसके वर्ब के अंत में गागे गी रहेगा और वह इनडिफिनिट रहेगा, अनसर्टेन रहेगा एक्शन, और उसमें क्या ये सब वर्ड मिल जाएगा, क्या जो है क्या, कौन, कहाँ, क्यों, कहाँ, कैसे, कब, ये सब मिलेगा तो आप समझ जाएंगे Simple Future Tense के W H word interrogative sentence है। देखिए तुम मेरे लिए क्या करोगे, यहाँ हिंदी सेंटेंस है और हिंदी सेंटेंस के वर्ब के अंत में गे है और करोगे एक्शन नहीं हो रहा है, अनसर्टेन है, इनडिफिनिट है, कब होगा, और यहाँ पे आप क्या मिल रहा है, यही आपका interrogative W H word interrogative है। देखिए तुम आ, मैं तुम्हारे लिए कहाँ जाऊँगा, तुम्हारे बिना कहाँ जाऊँगा, तो यहाँ कहाँ जो है ये एक हिंदी सेंटेंस है और हिंदी सेंटेंस के अंत में गा है और उसके साथ साथ क्या है, कहाँ जाऊँगा, ये डब्ल्यू एच वर्ड है। तो इसमें भी कहीं ना कहीं सारे सेंटेंसेस मिल जाएंगे। देखिए वो तुम्हें इस तरह क्यों धमकाएगा, आप लोग मुंबई से कब लौटेंगे, तो ऐसे सेंटेंसेस को आप इंग्लिश में कैसे बनाएंगे, तो आप जो है इस पर एक स्ट्रक्चर है, डब्ल्यू एच वर्ड से प्लस सेल या will plus subject plus V one plus object. इसको स्क्रीनशॉट ले लेंगे आप, इसको मैं डिलीट कर रहा हूँ, रब कर रहा हूँ। आप जब भी मेरा क्लास ले, ले रहे होते हैं तब अपने पास पेन पेपर रखेंगे और जो है आप डायरी में नोट डाउन करते जाएंगे नोटबुक में। ओके, तो चलिए हम लोग जो है समझते हैं, वन बाय वन हम लोग जो है बनाते हैं। अगर आप इसको बन, बना लेंगे, if you will understand it easily then you can make thousands of sentences in this structure. अगर आप एक दो सेंटेंसेस समझ भी जाएंगे तो हजारों सेंटेंसेस इसमें आप बना सकते हैं। Whatever comes in your mind you can make sentences. जो आपके दिमाग में आता है, जो कुछ भी, whatever comes in your mind, जो कुछ भी आपके दिमाग में आएगा और आप इस तरह बोलना चाहते हैं, if you want to speak English frankly without having any kind of hesitation you can speak. Okay, अगर आप थोड़ा सा गौर से देखेंगे, okay, please pay your attention whatever I am teaching you. Okay, तो हम लोग बात करते हैं, तुम मेरे लिए क्या करोगे, तो यहाँ सब्जेक्ट कौन है, सब, सब सबसे पहले हम लोग W H word find out करेंगे। डब्ल्यू एच वर्ड कौन है, तो क्या, यहाँ पे डब्ल्यू एच वर्ड क्या है, तो इसको क्या को इंग्लिश में वाट कहा जाता है, वाट। उसके बाद सेल और या विल का यूज करना है। तो आप जानते हैं कि फर्स्ट पर्सन I और वी को फर्स्ट पर्सन कहा जाता है। कौन पर्सन कहा जाता है, तो अगर सब्जेक्ट अगर फर्स्ट पर्सन में होगा यानी आई और वी में होगा तो इसके साथ आप सेल का यूज करेंगे, याद रखेंगे। अगर सब्जेक्ट आपका, अगर सब्जेक्ट अगर आपका सेकेंड पर्सन होगा या थर्ड पर्सन होगा तो इसके साथ आप क्या लगाएंगे, इसके साथ विल का प्रयोग करेंगे। यानी आप कह सकते हैं कि आई और वी ही एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके साथ आप सेल का यूज़ करेंगे और जितने सारे रेस्ट, जितने सारे सब्जेक्ट बन जाते हैं, यानी सेकंड पर्सन हो, यू हो, या third person he she it they, या दुनिया का कोई भी सब्जेक्ट, ओके, जैसे लोग क्या कहेंगे, लोग मुझे क्या कहेंगे, what the people say me, okay, इस तरह का इंग्लिश में what the people say me, इस तरह का तुम क्या कहोगे, वो तुम क्या बोलोगे, what will you see, what will you speak, what will you go, what will, where will you go, तुम कहाँ जाओगे, तुम क्या देखोगे, what will you see. तो इस तरह का सेंटेंसेस हम बनाएंगे। तो देखिए, पहले समझते हैं यहाँ पे सब्जेक्ट हम लोग जो है तुम मेरे लिए, तो यहाँ सेकंड पर्सन है, आप जान रहे हैं यू, जो है सब्जेक्ट कौन है, सब्जेक्ट किसको कहा जाता है, काम करने वाले को सब्जेक्ट कहा जाता है, याद रखेंगे, हेलो, काम करने वाले को सब्जेक्ट कहा जाता है। तो सब्जेक्ट को यहाँ काम करने वाला कौन है, क्या करने का काम करने वाला यू है। तो यू के आगे आप क्या लगाएंगे, यहाँ पे हम लोग इंटरोगेटिव बना रहे हैं इसलिए will, will का यूज होगा, आप इसलिए आगे आएगा सब्जेक्ट से पहले विल। तो what will you और करना, उसके बाद क्या है सब्जेक्ट लगा दिया, उसके बाद वर्ब। वर्ब जानते हैं फाइव फॉर्म्स ऑफ वर्ब होता है, वर्ब के पांच रूप होते हैं, उसमें we one का यूज़ किया जाना है, आपको याद रखेंगे, you will use the first form of verb, यानी आप करेंगे फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब का यूज़ करेंगे। तो तुम मेरे लिए क्या करोगे, what will you do, do means करना, करना हो जाएगा, do means यहाँ करना है, ओके, और मेरे लिए, मेरे लिए जो है ऑब्जेक्ट है, तो फॉर मी, फॉर मी, उसके बाद आप क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। तो तुम मेरे लिए क्या करोगे, what will you do, मैं आपके लिए क्या करूंगा, what will I do for you, मैं आपके लिए क्या करूंगा, वो हम लोगों के लिए क्या करेगा, how, what will he do for us, इस तरह का इंग्लिश बनाएंगे। आप मेरे वीडियो को कब देखेंगे, when will you watch my videos, बहुत सारा इंग्लिश इसमें बना सकते हैं, बहुत ईजी है, it's very easy, this, this this tense is very easy I think. मैं तुम्हारे बिना कहाँ जाऊँगा, तो इसको कैसे बनाएंगे, तो इसमें आपको सब, आपको सबसे पहले फाइंड आउट करना है W H word. W H word कौन है, कहाँ, कहाँ को इंग्लिश में क्या कहा जाता है, वेयर, वेयर। उसके बाद जो है सब्जेक्ट कौन है, सब्जेक्ट कौन है, सब्जेक्ट कौन है, मैं, मैं जो है मैं सब्जेक्ट है, और इसके साथ सेल का प्रयोग किया जाता है। आपको बताए थे अभी फर्स्ट पर्सन I और वी के साथ क्या लगाएंगे, सेल का प्रयोग करेंगे। तो वेयर सेल आई, उसके बाद गो, जाना जो है एक्शन कौन है, गो, जाना, यानी एक्शन नहीं हो रहा। देखिए अभी एक्शन जाने का काम नहीं हो रहा है, okay, the work of going is not going on. तो यहाँ देखिए वेयर सेल आई गो, और तुम्हारे बिना, तुम्हारे बिना को इंग्लिश में क्या कहा जाता है, without you, where shall I go without you, मैं आपके बिना कहाँ जाऊँगा, मैं तुम्हारे बिना कहाँ जाऊँगा, तुम मेरे बिना कहाँ जाओगे, where will you go without me, okay, आप मेरे बिना इंग्लिश कैसे सीखेंगे, how will you learn English without Raaz Sir, without me, okay. Next देखिए, वो तुम्हें इस तरह क्यों धमकाएगा, इसको कैसे बनाएंगे, हाउ, यहाँ पे डब्ल्यू एच वर्ड हम लोग क्यों लगाए, सॉरी क्यों को इंग्लिश में वाई कहा जाता है, आप जानते हैं, यहाँ बनाते हैं वाई, वाई will, will लगाएंगे क्योंकि वह जो है वह है, और वह के साथ जो है विल का यूज़ किया जाएगा। वाई विल ही, उसके बाद धमकाना का इंग्लिश होता है threat, T H R E A T, थ्रेट। तो how will he threat you, तुम्हें, और इस तरह, इस तरह का इंग्लिश में कहा जाता है लाइक दिस, लाइक दिस, उसके बाद क्वेश्चन मार्क लगाएंगे। वह तुम्हें इस तरह क्यों धमकाएगा, Why will he threat you like this, आप मुझे इस तरह क्यों धमकाएंगे, how will you, how, how will you threat me like this, इस तरह का इंग्लिश बोलेंगे। नहीं, इसको हम जो है रब कर देते हैं, आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, जरूर स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, आप लोग मुंबई से कब लौटेंगे, इसको कैसे बनाएंगे, आप लोग मुंबई से कब लौटेंगे। तो यहाँ पे हम लोग जो है, जो है सबसे पहले हम लोग W H word find out करेंगे। तो डब्ल्यू एच वर्ड कौन है, कब, कब को इंग्लिश में क्या कहता है, when, when. उसके बाद आप लोग हैं, आप लोग को इंग्लिश में यू कहा जाता है, इसके साथ आप क्या लगाएंगे, विल का प्रयोग करेंगे। When will you, when will you, okay. उसके बाद लौटना का होता है रिटर्न, आप जानते हैं कम बैक जिसको कह सकते हैं आप, कम बैक का यूज कर सकते हैं। व्हेन विल यू रिटर्न, और मुंबई से, फ्रॉम मुंबई, फ्रॉम मुंबई, आप लोग मुंबई से कब लौटेंगे, उसके बाद क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। When will you return from Mumbai, वह पटना से कब आएगा, when will he come from Patna, आप मुंबई से कब जाएंगे, When will you go from Mumbai, इस तरह बनाएंगे। नेक्स्ट देखिए, अगर तुम मुझे अकेला छोड़ दोगी तो मैं तुम्हारे बिना कैसे जीऊंगा, इसको कैसे बनाएंगे। इसमें दो सेंटेंस है, अगर तुम मैं, आ, मुझे अकेला छोड़ दोगी यहाँ तक है, उसके बाद है मैं तुम्हारे बिना कैसे जीऊंगा। तो आप जो है जिसमें अगर लगा हुआ है, जिसमें कंडीशन, कंडीशनल वर्ड लगा हुआ है, उसको आप किसमें बनाएंगे, उसको आप प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस यानी Simple Present Tense के स्ट्रक्चर में लगाएंगे, ओके। और जो जिसमें कंडीशनल नहीं है तो उसको आप इसमें लगाएंगे Simple Future Tense, यानी जो स्ट्रक्चर को, जिस स्ट्रक्चर के बारे में हम लोग बात करें इसमें लगाएंगे। तो यहाँ किसमें कंडीशनल है, देखिए अगर तुम मुझे अकेला छोड़ दोगे तो कंडीशनल वर्ड जो है अगर है, इसमें कंडीशन लगा हुआ, शर्त लगा हुआ, तो इसी को हम लोग प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस या Simple Present Tense में बनाएंगे। तो आप जानते हैं Simple Present Tense का स्ट्रक्चर क्या होता है। Simple Present Tense का स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट प्लस वी वन या V five plus object plus other word, यही ना होता है, plus other word plus question mark, okay. Next question mark इसमें नहीं लगेगा, प्लस ऑब्जेक्ट, ठीक है, V one V five plus object plus जो है आप फुल स्टॉप लगा सकते हैं। तो यहाँ जो हम लोग लगाएंगे, अगर, अगर तुम मुझे इस तरह अकेला छोड़ दोगी तो इसको बनाएंगे, कैसे बनाएंगे, इसको बनाते हैं पहले। नेक्स्ट इस, इस वाले को यहाँ से ये वाला सेंटेंस, तो अगर कोई इंग्लिश में कहा जाता है इफ, उसके बाद इसमें सब्जेक्ट है तुम है, इफ यू, क्योंकि हम लोग सब्जेक्ट के बाद क्या लगाएंगे, एक ही बार यहाँ पे सब्जेक्ट, सब्जेक्ट लगा देंगे, यहाँ पे सब्जेक्ट लगा, उसके बाद वर्ब हो जाएंगे। वर्ब जो है छोड़ना, छोड़ना को leave, L E V E, if you leave, और मुझे सब्जेक्ट कौन है, ऑब्जेक्ट कौन है, मुझे, इफ यू लीव मी, alone, alone means अकेला। If you leave me alone, अगर तुम मुझे अकेला छोड़ दोगे तो मैं तुम्हारे बिना कैसे जीऊँगा। और तो के लिए आप कोमा लगा देंगे और तुम्हारे बिना कैसे जीऊँगा, तो यहाँ, यहाँ से आप हम लोग लगाएंगे आ, मैं कैसे जीऊँगा। तो आई यहाँ पे सब्जेक्ट दिख रहा है, आई के साथ सेल का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद आप वर्ब देखेंगे, वर्ब में से लीव में से रहना होता है, जीना होता है, इसी तरह इसको जीना होता है। आ, तो मैं तुम्हारे बिना कैसे जीऊँगा, हाउ से आ, उस, कैसे जीऊँगा, how shall, यहाँ पे हाउ का यूज़ करेंगे, how shall I, how shall, how shall I, okay, इसको फिर से डिलीट करके बनाते हैं। तो कैसे बनाएंगे यहाँ पे, मैं तुम्हारे बिना कैसे जीऊँगा, तो यहाँ पे डब्ल्यू एच वर्ड पहले फाइंड आउट करेंगे। डब्ल्यू एच वर्ड क्या है, हाउ, हाउ है, एच डब्ल्यू हाउ में से कैसे होता है हाउ. उसके बाद विल लग, सेल लगाएंगे क्योंकि जो है मैं है, सब्जेक्ट मैं है, सब्जेक्ट मैं है तो सेल का यूज़ करेंगे, shall, how shall I live, L I V live, और तुम्हारे बिना, विदाउट you, okay. यदि नेक्स्ट देखिए, यदि शिक्षित लोग भ्रष्टाचार के खिलाफ नहीं बोलेंगे तब हमारे समाज को कौन सुधारेगा, कौन सुधारेगा? अगर नहीं बोलेंगे तो तब हमारे समाज को कौन सुधारेगा। तो इसको कैसे बनाएंगे, नेक्स्ट देखिए। तो इसमें जो है ना निगेटिव का यूज़ किया गया है, निगेटिव नहीं हम लोग जो है अफर्मेटिव इंट्रोगेटिव की बात कर रहे थे, इसमें इंट्रोगेटिव प्लस निगेटिव सेंटेंस है, डब्ल्यू एच वर्ड इंट्रोगेटिव। तो चलिए हम लोग निगेटिव में भी बना देते हैं। यदि शिक्षित लोग तो भ्रष्टाचार के खिलाफ नहीं बोलेंगे, तो यहाँ से एक सेंटेंस है, यहाँ से इधर, उसके बाद यहाँ से तब हमारे समाज को कौन सुधारेगा। तो यहाँ पे जो है हम लोग कैसे बनाएंगे इस सेंटेंस को, इस सेंटेंस को हम लोग बना रहे हैं। तो इफ, इफ का यूज़ करेंगे, इफ, और इसमें सब्जेक्ट कौन है, शिक्षित लोग, सब्जेक्ट किसको कहता है, काम करने वाला। तो शिक्षित लोग, शिक्षित लोग को क्या कहेंगे, if the educated person, educated या literate, educated person, if the educated person, उसके बाद जो है नहीं बोलेंगे, तो इसमें नहीं है, निगेटिव है, तो इसको प्रेजेंट टेंस में बना रहे हैं। तो निगेटिव अगर हो, होगा इसका तो क्या होगा, सब्जेक्ट प्लस डू या डज प्लस नॉट का यूज होता है। तो यहाँ पे पर्सन जो है एजुकेटेड पर्सन सब प्लूरल नंबर में है, ठीक है, थर्ड पर्सन प्लूरल नंबर में है, इसके साथ डू नॉट का यूज होगा, do not. If the educated person do not speak, ठीक है, नहीं बोलेंगे, डू नॉट स्पीक, और किसके खिलाफ, अगेंस्ट, अगेंस्ट किसके खिलाफ नहीं बोलेंगे, अगेंस्ट द भ्रष्टाचार के खिलाफ, against the, against corruption, corruption के खिलाफ नहीं बोलेंगे, ओके। उसके बाद जो है नहीं बोलेंगे तब, तो यहाँ पे आप कोमा लगाएंगे, देन, तब का इंग्लिश में देन का यूज़ कर सकते हैं, तब हमारे समाज को कौन सुधारेगा, तो इसको इस स्ट्रक्चर में लाएंगे, who will, who will reform, Reform our society. तो आप इजी इजी वे में आप समझ रहे हैं, ओके। जो कुछ भी मैं आपने आपको सिखाया अगर आप समझ चुके हैं, if you have understood whatever I have taught you, तो आप इजी वे में आप बना सकते हैं। सिक्स, सेवन और एट, तीन सेंटेंसेस बना छोड़ रहा हूँ, एक और यहाँ एक नाइन, नाइन सेंटेंसेस छोड़ रहा हूँ, इसको बना लेंगे। और बना के जो है इसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है सॉरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करेंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिएगा, दोस्तों को शेयर जरूर कीजिएगा, अच्छा लगा तो कमेंट जरूर कीजिएगा। Keep watching my videos, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।